पति पत्नी के रिश्ते को बेहद ही पवित्र माना गया है। सुखी दाम्पत्य जीवन की नींव पूरे विश्वास पर टिकी होती है। कहा जाता है कि कभी भी पति और पत्नी को एक दूसरे से कोई भी बात नहीं छुपाना चाहिए। लेकिन चाणक्य नीति में बताया गया है कि हर पत्नी अपने पति से ऐसी कुछ बातें जरूर होती है जिन्हें वे छिपा कर रखती है। वो अपने पति को कभी नहीं बताती है। तो आइए जानते हैं ऐसी कौन सी बातें होती है जो एक पत्नी अपने पति से छिपा कर रखती है। आचार्य चाणक्य जी कहते हैं कि पत्नी उन खास पलों के बारे में कभी नहीं बताती है। पति के बार बार पूछने के बाद भी वह केवल आधा अधूरा सच बोलती है। पत्नी अपने पति से कभी भी खुलकर अपने अंतरंग पलों का एहसास नहीं बताती है।
चाणक्य नीति के अनुसार शादी के बाद हमेशा पत्नी अपने पहले प्यार को याद करती रहती। पहला प्यार के लिए दिल में कहीं ना कहीं सॉफ्ट कॉर्नर जरूर रहता है, लेकिन पति के पूछे जाने पर कभी भी पत्नी इन सब बातों को साझा नहीं करती। महिलाओं के अधिकतर मामले में ये सच बात होती है। हर महिला का एक सीक्रेट क्रश होता है जिसे वो किसी के साथ साझा करना पसंद नहीं करती है। हो सकता है कि ये क्रश सीक्रेट का राज अपनी उस सहेली को बताई हो जिस पर वह पूरा भरोसा करती है। अक्सर आपने देखा होगा कि पति और पत्नी के बीच कुछ ऐसी बातें होती हैं जिनको लेकर उन दोनों में मतभेद होते हैं। हालांकि पत्नियां झगड़े से बचने के लिए पति की हाँ में हाँ मिला देती हैं, लेकिन मन ही मन तो वो इस फैसले के खिलाफ होती हैं। हर महिला को किसी न किसी प्रकार की कोई शारीरिक समस्या या कोई बीमारी जरूर होती, लेकिन वो इस बात को अपने पति को कभी नहीं बताना चाहती है, क्योंकि वह अपने पति को परेशान नहीं करना चाहती है। कहा जाता है कि पत्नियां घर के खर्च से कुछ पैसा बचाकर अपने पास हमेशा रखती हैं, लेकिन इसके बारे में ये बातें कभी भी अपने पति को नहीं बताती हैं।